Hello student, good evening to all of you. Welcome to my YouTube channel BSc Bio Wallah. बच्चों आज हम पढ़ेंगे रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन के पार्ट टू में जो आपका चौथा यूनिट है उसमें हम लोग पहला टॉपिक एक फिनिश कर चुके हैं, regulation of gene expression in eukaryote. ये इंट्रोडक्शन वाला लेक्चर हम लोगों ने फिनिश कर लिया है। आज हम लोग पढ़ेंगे रेगुलेशन एट ट्रांसलेशन लेवल। अब हम लोग देखेंगे जीन का रेगुलेशन ट्रांसलेशन लेवल पे कैसे होता है। आपको पता है, एक मैं आपको एक पीपीटी दिखा रही हूँ, आप उसको ध्यान से देखिए। ये मैंने कल सब पढ़ा था हम लोगों ने मिलके, ठीक है। तो कल वाले टॉपिक में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ओके। ये हो गया आपका आज का टॉपिक। आ, आज क्या है, रेगुलेशन एट ट्रांसलेशन लेवल। हमको ट्रांसलेशन लेवल पे रेगुलेशन देखना है, देखना है कैसे ट्रांसलेशन लेवल पे रेगुलेशन होता है। आपको पता है ट्रांसलेशन क्या है, एम आर एन ए से प्रोटीन का बनना ही ट्रांसलेशन है। इसके पहले आपको एक फिगर दिखाते हैं, कहाँ है, ये है, देखिए थोड़ा सा ब्लर दिख रहा है, देखिए ये फिगर है आपका। ये लेवल ऑफ जीन एक्सप्रेशन, पूरे एक्सप्रेशन को, यूकैरियोटिक एक्सप्रेशन को मैंने यहाँ पे दिखाया है। देखिए ये न्यूक्लियस में डीएनए है, ये डीएनए आपको दिख रहा है, और डीएनए पे जो ब्लू कलर से बनाया गया है ये है जीन। इस जीन का हमको एक्सप्रेशन करवाने के लिए प्रोटीन सिंथेसिस करवाना है। जीन का काम क्या है, जीन में क्या है, जीन में कुछ नहीं है, बस न्यूक्लियोटाइड का बेस सीक्वेंस है। वो बेस सीक्वेंस क्या है, इंफॉर्मेशन है। इंफॉर्मेशन किस लिए, प्रोटीन बनवाने के लिए, क्योंकि जो स्ट्रक्चर सेल का, जैसे बॉडी को जो संरचनात्मक इकाई है कोशिका, वो प्रोटीन ही है। कोई भी संरचना बनना है, कोई भी कार्य करना है, उसके लिए प्रोटीन रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। प्रोटीन बहुत ही इंपॉर्टेंट है सेल में। तो अब ये जीन का कार्य कार्य है, अगर इसको हमको जीन को प्रेजेंट करवाना है, काम करवाना है, तो ये काम कैसे करेगा, बाय फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन। अगर हमको इस जीन को बनाना है, इस जीन के प्रोडक्ट को बनाना है, इस जीन के प्रोडक्ट को देखना है, तब इसका हो जाएगा, जीन को पहले बनाएंगे हम लोग एम आर एन ए। हमने ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस पढ़ा है अच्छे से। क्या पढ़ा है, ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस। ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस को किसी को भी डाउट नहीं होना चाहिए। ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस में क्या हुआ था, जो ये डीएनए था, डीएनए से क्या बना था, एम आर एन ए। ये तो स्वर्ण अक्षरों में आपको याद है ना, डीएनए से एम आर एन ए बनना ही ट्रांसक्रिप्शन है। आप सोए रहेंगे तभी बताएंगे डीएनए से एम आर एन ए बनना ही ट्रांसक्रिप्शन है, ओके।
तो इसको ट्रांसक्रिप्शन हमने करवा लिया, प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बन गया, ठीक है। जो एच एन आर एन ए बन रहा, बनना था ना, जो मैंने बताया था आरएनए प्रोसेसिंग में हमने बताया था, जो फर्स्ट फॉर्म आरएनए होता है उसको एच एन आर एन ए बनाते बोलते हैं, heterogeneous nuclear N R N A, H R R N A, इसको बोलते हैं प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट। अब ये प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट है, अब ये जाएगा प्रोसेसिंग में, क्योंकि जो यूकैरियोटिक एम आर एन ए है उसके पास एक्सॉन इंट्रान एक्सॉन इंट्रान है ना, exon intron exon intron exon intron. जो इंट्रान है ये इनएक्टिव रीजन है, अगर ये एम आर एन ए में रहेगा तो प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगा। तो प्रोटीन सिंथेसिस करवाने के लिए हमको इस इंट्रान जो इनएक्टिव रीजन है एम आर एन ए में, इसको हटाना होगा। इसको हटाने की प्रोसेस में हमने पढ़ा था आपको आरएनए प्रोसेसिंग में, हम लोगों ने मिल के पढ़ा था क्या, कैपिंग, टेलिंग और स्प्लाइसिंग। ये सारे प्रोसेस आपको याद हैं ना? याद है, आप बोलेंगे हाँ याद है हमको। कैपिंग में हम लोग जो फाइव प्राइम एंड पे गुआनोसिन को ऐड कर रहे थे और टेल में हम लोग एडनोसिन को ऐड कर रहे थे और स्प्लिसिंग में जो इंट्रान था, इनएक्टिव रीजन था, उसको यहाँ से काट के अलग किया जा रहा था, ठीक है, जहाँ पे स्प्लिसियोसोम कॉम्प्लेक्स बना के हमने आपको दिखाया था, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तब देखिए ये आरएनए में जो ये रेड रेड रीजन है वो इंट्रान है, ये जो रेड दिखाया जा रहा है ना, रेड रीजन, ये यही है इंट्रान। इंट्रान मतलब इनएक्टिव रीजन, इसके पास कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, ये मतलब इनएक्टिव रीजन है, ये यूजलेस है, किसी काम का नहीं है। तो एम आर एन ए सोचेगा भैया आप यूजलेस हो तो आप मेरे साथ मत जाइए, क्योंकि हम इंपॉर्टेंट काम करने के लिए जा रहे हैं, आप हमारे पास साथ जाएंगे तो हम अपना इंपॉर्टेंट काम नहीं कर पाएंगे। इसलिए एम आर एन ए में क्या होता है, प्रोसेसिंग, एम आर एन ये आर एन ए में प्रोसेसिंग होगा तो यहाँ से इंट्रान जो इनएक्टिव रीजन है यहाँ पे देखिए निकल गया है, तो पूरा देखिए ये आपका ग्रीन वाला ये वाला पोर्शन आ गया है, ठीक है। अब भैया ये न्यूक्लियर जो प्रोसेस्ड एम आर एन ए है ये न्यूक्लियस में जाने के लिए तैयार है, ठीक है, न्यूक्-, सॉरी न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म में जाने के लिए तैयार है। अब ये पहुंच गए साइटोप्लाज्म में, साइटोप्लाज्म में जाके ये प्रोटीन बनाएंगे। अब देखिए इनका कंट्रोल कैसे कैसे हो रहा है। जैसे यहाँ पे देखिए जब ये डीएनए से एम आर एन ए बन रहा है तो ट्रांसक्रिप्शनल कंट्रोल, जो हमने आपको regulation of gene expression at level of transcription पढ़ाया था, वहाँ पे ये सब हमने वहाँ पे पढ़ा है, ठीक है। अब एम आर एन ए जो एम आर एन ए बन गया है, एम आर एन ए में जब प्रोसेसिंग हो रहा है तो उसमें हम लोग पढ़ा था आरएनए प्रोसेसिंग कंट्रोल, ठीक है। प्रोसेसिंग कंट्रोल में हमने आरएनए प्रोसेसिंग के बारे में, एडिटिंग के बारे में, ये सब हम लोगों ने पढ़ा था। उसके बाद अब एम आर एन ए बन रहा है, बन गया है। अब एम आर एन ए से साइटोप्लाज्म जाने के लिए इसको भी यहाँ पे कंट्रोल किया जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ आरएनए ट्रांसक्रिप्ट कंट्रोल ना, ये, ये हम लोग पढ़े थे ना पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन आप यहाँ एम आर एन ए, यहाँ पे ये कंट्रोल होगा। उसके बाद जब ये प्रोटीन, यहाँ पे प्रोटीन बन रही होगी, इसको इसमें हम लोग पढ़ेंगे ट्रांसलेशनल कंट्रोल, क्योंकि ये ट्रांसलेशन हो रही है इस टाइम जो जीन का रेगुलेशन किया जाएगा उसको बोलते हैं ट्रांसलेशनल कंट्रोल। अब जब प्रोटीन बन जाएगी उसके बाद जो कंट्रोल होगा उसको बोल देंगे पोस्ट ट्रांसलेशनल कंट्रोल। तो हम लोगों ने यहाँ तक पढ़ लिया है, अब हमको पढ़ना है ट्रांसलेशनल कंट्रोल। ट्रांसलेशन हो रहा है जब एम आर एन ए से ये प्रोटीन बन रही है, उस टाइम हम कैसे इसको कंट्रोल करते हैं, सेल में कैसे ये कंट्रोलिंग प्रोसेस होती है, कैसे इस प्रोटीन को बनने से रोका जा सकता है या फिर प्रोटीन को बनने ऑन किया जाता है, प्रोटीन सिंथेसिस जारी रहती है, ठीक है। किस किस टाइम पे इसका रेगुलेशन होता है उसी का स्टडी हम लोग डिटेल में यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक बच्चा। आइए देखते हैं। तो आप लोग हेडिंग डाल दीजिए रेगुलेशन एट ट्रांसलेशन लेवल। अब हम लोग देखेंगे ट्रांसलेशन लेवल पे जीन का रेगुलेशन, ठीक है। तो ट्रांसलेशन क्या है, जो एम आर एन ए है ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा बना है, उस एम आर एन ए से प्रोटीन का बनना ही ट्रांसलेशन है। अब इस एम आर एन ए को प्रोटीन में चेंज होने तक हम लोग जो रेगुलेशन पढ़ेंगे उसको इसमें डिटेल में स्टडी किया जाएगा, ठीक है। तो ट्रांसलेशन में आपको पता होगा तीन स्टेप है, इनिशिएशन, इलांगेशन, टर्मिनेशन। इनिशिएशन क्या है, जब इस एम आर एन ए पे राइबोसोम आके बाइंड कर रहा था, पहला जो, अम, टी आर एन ए है ए यू जी को लेके आके इनिशिएशन कर रहा था, ये इनिशिएशन था जिसमें एमिनो एसाइलेशन था, टी आर एन ए का भी एसाइलेशन था, ये सब आपने पढ़ा था। फिर एलांगेशन में कैसे ये टी आर एन ए इस, इस टी आर एन ए जो ए पी और ई साइड्स है इस पे ला के ढेर सारे एमिनो एसिड कैसे जोड़ रहा है, इसको हम लोग इलांगेशन में पढ़े थे। फिर टर्मिनेशन, जब ये प्रोटीन बन चुकी है, अब प्रोटीन सिंथेसिस को ऑफ करना है, तो यहाँ पे टर्मिनेशन फैक्टर, रिलीजिंग फैक्टर आएंगे और यहाँ पे जो स्टॉप कोडान है ओचर अंबर ओपल वो आ जाएंगे, तो उसको कोई टी आर एन ए रीड नहीं कर पाया जाएगा, कर पाएगा और चेन का टर्मिनेशन हो जाएगा, मतलब प्रोटीन सिंथेसिस ऑफ हो जाएगी, प्रोटीन सिंथेसिस हो चुकी है, अब प्रोटीन बन चुका है, ठीक है। ये है आपका ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन में आपको इतने स्टेप आप लोगों ने पढ़ा था। तो translation process mainly regulated at initiation time. Translation का प्रोसेस मेनली पता है इनिशिएशन, जब ट्रांसलेशन शुरू होने जा रहा है तभी इसका रेगुलेशन जनरली सेल में होता है, ठीक है। अगर इनिशिएशन, अगर हमको उस जीन का प्रोडक्ट नहीं चाहिए, इस जीन का प्रोडक्ट नहीं चाहिए, तो इसका इनिशिएशन ही नहीं होने देगी सेल। अगर जीन के प्रोडक्ट को नहीं चाहिए, सेल इनिशिएशन को ही रोक देगी।
यहाँ पे रोक देगी। अगर इस प्रोडक्ट को चाहिए तो इनिशिएशन ऑन रहेगा। तो ठीक है, तो मेनली जो ट्रांसलेशन का रेगुलेशन होता है वो इनिशिएशन लेवल पे होता है। और आगे भी आप हमको हम आपको बताएंगे ट्रांसलेशन लेवल पे इनिशिएशन और ट्रांस और ये जो इलांगेशन लेवल पे इनिशिएशन, सॉरी इलांगेशन लेवल पे इनका कंट्रोल रेगुलेशन और टर्मिनेशन लेवल पे कंट्रोल। ठीक है बच्चा, तो आइए थोड़ा सा हम लोग थियरी पोर्शन यहाँ पे देखते हैं। Gene expression in eukaryote cell is regulated by repressor as well as by activator protein. ये तो आप जानते हैं, रिप्रेसर प्रोटीन अगर बाइंड हो जा रही है वहाँ ऑपरेटर से तो जीन ऑफ हो जा रहा है, अगर एक्टिवेटर ज्वाइन हो रहा है तो प्रोटीन सिंथेसिस ऑन है। ये तो आपने लैक ओपरान और ट्रिप्टोफान ओपरान में you prokaryote case में पढ़ ही लिया है। ठीक है, देखिए मॉडिफिकेशन ऑफ इनिशिएशन फैक्टर, जो हमने आपको प्रोटीन सिंथेसिस में फैक्टर पढ़ाए थे, इनिशिएशन फैक्टर ना, हमने आपको फैक्टर पढ़ाया है ना, इनिशिएशन फैक्टर, इलांगेशन फैक्टर और टर्मिनेशन फैक्टर। तो इन फैक्टर में मॉडिफिकेशन करके, मॉडिफिकेशन होने से ये इंपॉर्टेंट रोल करते हैं gene expression at level of translation. अगर इनिशिएशन फैक्टर नहीं है तो चेन का इनिशिएशन नहीं होगा, अगर इलांगेशन फैक्टर नहीं है तो चेन का इलांगेशन नहीं होगा। तो सेल में जितनी भी प्रोसेस हो रही हैं उनका बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर प्रोसेस करने के लिए एक एक स्टेप जरूरी है। अगर एक स्टेप बाईपास हो रहा है तो वो प्रोसेस डिस्टर्ब हो जाएगा। जैसे इनिशिएशन हो रहा है तो उस टाइम सेल को इनिशिएशन फैक्टर चाहिए ही चाहिए। राइबोसोम का एमआरएनए से बाइंड होना बहुत ज़रूरी है ना। स्मॉलर सब यूनिट पहले बाइंड होगा, फिर लार्जर सब यूनिट बाइंड होगा और टीआरएनए आएगा। तो भैया ये सब प्रोसेस इनिशिएशन फैक्टर करवाता है तो उसको होना जरूरी है। अगर इनिशिएशन फैक्टर नहीं रहेगा तो एमआरएनए पे जो स्मॉल सब यूनिट आके बाइंड कर रहा है वो बाइंड नहीं करेगा, फिर टीआरएनए आके बाइंड नहीं करेगा, लार्जर सब यूनिट नहीं बाइंड होगा ना, तो ये सब प्रोसेस नहीं होगा। अगर इलांगेशन फैक्टर, ट्रांसलोकेशन फैक्टर नहीं है तो जो ए साइड पे और पी साइड पे और ई साइड पे, इस पे जो पॉलीपेप्टाइड चेन है वो ए साइड पे ट्रांसफर नहीं होगी, ए सॉरी पी साइड पे नहीं ट्रांसफर होगा, और पी साइड पे ई साइड से ये खाली जो टी आर एन ए है वो आगे नहीं बढ़ेगा। अगर ये पोजीशन खाली नहीं होगा, अगली एमिनो एसिड आके यहाँ पे जोड़, अगला T R N A next amino acid को लाके यहाँ पे नहीं जोड़ पाएगा। ठीक है, अगर टर्मिनेशन फैक्टर नहीं रहेगा, प्रोटीन सिंथेसिस होती जाएगी होती जाएगी, बड़ी सी प्रोटीन बन जाएगी, यूजलेस प्रोटीन हमको चाहिए ही नहीं चाहिए, तो टर्मिनेशन फैक्टर या फिर रिलीजिंग फैक्टर आके इस प्रोटीन सिंथेसिस को रोक देता है। क्योंकि टर्म जब यहाँ पे, अम, स्टॉप कोडन आ जाएगा तो कोई टीआरएनए उसको रीड नहीं कर पाएगा और चेन का टर्मिनेशन हो जाएगा। तो ये जो फैक्टर हैं ये प्रोटीन सिंथेसिस के प्रोसेस को रेगुलेट कर रहे हैं, चाहे वो इनिशिएशन फैक्टर हो, चाहे इलांगेशन फैक्टर हो, या फिर ट्रांसलोकेशन फैक्टर हो, या फिर टर्मिनेशन फैक्टर हो।
ये जीन को एक्सप्रेस करवाने में, जीन को एक्सप्रेस करवाने का मतलब प्रोटीन को बनाने में और प्रोटीन को ना बनाने में इनका स्पेसिफिक रोल है। ठीक बच्चा, the gene expression, the expression of gene in an organism can be influenced by the environment including the external factor. देखिए जीन एक्सप्रेशन को एनवायरनमेंट भी अफेक्ट कर सकता है, ठीक है। एक्सटर्नल फैक्टर जैसे टेम्परेचर वगैरह है, पोल्यूशन वगैरह वगैरह है, ये सब जीन एक्सप्रेशन को भी अफेक्ट करते हैं। And internal factor, internal factor में जो मैंने फैक्टर बताया, इनिशिएशन, इलांगेशन, टर्मिनल फैक्टर, या फिर कुछ आयन कंसंट्रेशन, वो सब जीन एक्सप्रेशन को रेगुलेट करते हैं या फिर अफेक्ट करते हैं। Different type of hormones and enzyme are responsible for gene regulation. कुछ हार्मोन्स और एंजाइम भी जीन रेगुलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जीन रेगुलेशन में occurs at level of translation level during charging of tRNA, जो टीआरएनए चार्ज होता है उसको एमिनो एसाइलेशन ऑफ टीआरएनए बोलते हैं। फिर initiation of protein synthesis, elongation और टर्मिनेशन, इस इस लेवल पे, इस इस लेवल पर ट्रांसलेबल, ट्रांसलेशन लेवल पे हम लोग जीन का रेगुलेशन कर सकते हैं, ठीक है, प्रोटीन सिंथेसिस का रेगुलेशन कर सकते हैं। Eukaryotic gene expressed at particular time for formation of specific type of protein. इस लाइन का मतलब आपको समझ में आया है, क्योंकि स्पेसिफिक जीन होगा, स्पेसिफिक प्रोटीन चाहिए, तो स्पेसिफिक टाइम पे वो एक्टिव होगा। हर जगह हर जीन एक्टिव नहीं होता है, क्योंकि हमारे सेल में हर जीन, बहुत सारा जीन प्रेजेंट है, तो जिस जीन का काम है इसी जीन को हम लोग एक्टिवेट करा के, देखिए जैसे डोनेशन नहीं देते हैं हम लोग कि भैया आपको घूस दे के काम करवा लें ना, जैसे कोई काम करवाना है मम्मी से तो मम्मी को हम लोग पहले डोनेशन घूस देते हैं, मम्मी ऐसे कर दीजिए, ऐसे कर दीजिए, हम आपका ये काम कर देंगे, वो काम कर देंगे। तो इस जीन को डोनेशन देंगे, क्या देंगे आपका ये हमारा ने बनवाने के लिए, ट्रांसक्रिप्शन के लिए जो फैक्टर है वो देंगे ना, और उसके बाद ये हमारा ने बन जाएगा, फिर ट्रांसलेशन में जो फैक्टर है वो सब देंगे। जो फैक्टर आपको चाहिए, कुछ भी जो फैक्टर आपको चाहिए, जिस भी चीज़ की आपको ज़रूरत है, एनर्जी से लेके कुछ भी, आयन, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, जो भी चाहिए आप ले लीजिए, लेकिन भैया हमारा काम कर दीजिए ना। आपको क्या काम करना है, आपको प्रोटीन बनाना है, तो इस जीन की भैया जो डिमांड है उस डिमांड को पूरा करेंगे और आपसे हम प्रोटीन बनवाएंगे। हम सेल का यही काम है ना। और इसका रेगुलेट हर, हर जगह पे रेगुलेशन होता है, हर स्टेप पे जो प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है, एमआरएनए बन रहा है, हर स्टेप पे रेगुलेशन हो रहा है। लास्ट में आपको जब हमें ट्रांसलेशन और ट्रांसक्रिप्शन बता रही थी ना, वहाँ पे हर एक एक स्टेप पे, जैसे एक सीढ़ी है ना, एक सीढ़ी है, इस सीढ़ी के हर स्टेप पे, हर लैडर पे आपका रेगुलेशन हो रहा है ना, एक स्टेप, दूसरे स्टेप, तीसरे स्टेप, हर स्टेप पे टेस्टिंग हो रहा है, ओके, ताकि कोई फॉल्ट ना हो। ओके बच्चा, तो देखिए external environmental condition also influence the translation process. Availability of amino acid are responsible for gene expression at level of translation. Amino acid की अगर मान लीजिए ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है, ट्रांसलेशन हो रहा है ना, ट्रांसलेशन हो रहा है और एमिनो एसिड ही नहीं है तो टीआरएनए किसको लाएगा? तो अगर बाहर से आप न्यूट्रिशन वगैरह ले रहे हैं तो एक्सटर्नल फैक्टर हो गया नहीं। आप बाहर से भोजन वगैरह नहीं ले रहे हैं, अमीनो एसिड आपको अच्छे खासे नहीं मिल रहे, तो प्रोटीन सिंथेसिस कैसे होगी? तो एमिनो एसिड का भी जो हमारी 20 प्रकार की एमिनो एसिड है उनको साइटोप्लाज्म में होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टीआरएनए इन्हीं को पकड़ पकड़ के लाता है प्रोटीन सिंथेसिस करवाने के लिए। ओके बच्चा, यहाँ पे मैंने एक प्रोसेस आपको दिखाया है, ये देखिए पूरा प्रोसेस आपको अगर यहाँ पे आप समझ जाइए। देखिए ये एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और ये न्यूक्लियस है और ये साइटोप्लाज्म है, ये सब आप भूल जाइए, ठीक है। अब देखिए एक सिग्नल आया प्रोटीन सिंथेसिस के लिए, हमने सिग्नल ट्रांसडक्शन आपको बताया है ना। सिग्नल ट्रांसडक्शन में अब सिग्नल को इस रिसेप्टर पकड़ेगा, अंदर भेजेगा। अब ये रिसेप्टर ना, रिसेप्टर जिस भी पाथवे के साथ न्यूक्लियस में जाएगा, ठीक है। अब ये रिसेप्टर जैसे G N G protein linked से जाए या फिर जे एन के एस्टेट पाथवे, जे के एस्टेट पाथवे से जाए, या फिर किसी तरीके से ये सिग्नल न्यूक्लियस के पास पहुंच चुका है। न्यूक्लियस के पास पहुंच जाने के बाद ये सिग्नल मिलेगा डीएनए को। डीएनए को सिग्नल मिला, क्या सिग्नल मिला भैया आपको एक्स वाई जेड प्रोटीन बनाना है, ठीक है। तो वो डीएनए बोलेगा ठीक है हम बनाते हैं ना। तो यहाँ पे सिग्नल रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स आपको दिखाया गया है। अब डीएनए के पास आ गया सिग्नल, तो देखिए अब सिग्नल क्या करेगा, सिग्नल के आधार पर डीएनए क्या बनाएगा, एम आर एन ए। ये बना दिया इन्होंने प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट या फिर एच एन आर एन ए। अब इस एच एन आर एन ए का होगा प्रोसेसिंग। यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रहा है, देखिए हो रहा है ना, पॉली एटेलिंग हुआ है, फिर देखिए यहाँ पे कैपिंग हुआ है, पॉली पहले कैपिंग हुआ, फिर पॉली एटेलिंग, फिर स्प्लाइसिंग हुआ, तो जो इंट्रान रीजन है वो एम आर एन ए से निकल गया। अब ये हो गया मैच्योर एम आर एन ए, ये मैच्योर एम आर एन ए हो गया। कभी-कभी यही ये डिग्रेड हो जाता है एम आर एन ए अगर इसको प्रोडक्ट को नहीं चाहिए, ठीक है। तब देखिए अब एम आर एन ए ये जाके प्रोटीन बनाएगा ना, प्रोटीन बनाए, ये पॉलीपेप्टाइड बताया, फिर इस प्रोटीन में मॉडिफिकेशन होके फंक्शनल पार्ट बने। तो प्रोटीन में मॉडिफिकेशन होके फंक्शनल प्रोटीन बनेगा और ये प्रोटीन जाके जो भी फंक्शन इसको परफॉर्म करना है, अगर एंजाइम बनाना है एंजाइम बनाएगी, कोई बॉडी पार्ट को बनाना है बॉडी पार्ट बनाएगी, या फिर इसको इन्फॉर्मेशन मिला है कि आपको एपोप्टोसिस करवाना है तो ये एपोप्टोसिस करवाएगी। अगर इनको इन्फॉर्मेशन मिला है आपको सेल का डिवीजन करवाना तो ये डिवीजन करवाएगी, डिफ्रेंसिएशन करवाना है तो ये डिफ्रेंसिएशन करवाएगी। तो इसको जो, जो फंक्शन के लिए इन्फॉर्मेशन मिलेगा ये प्रोटीन उस इन्फॉर्मेशन के अनुसार अपना कार्य करेगी। तो यहाँ पे देखिए इस प्रोटीन के बनने में जो रेगुलेशन हो रहा है उसी को यहाँ पे हम लोग स्टडी करेंगे। उसके बाद हम लोग ट्रांसलेशन लेवल पे रेगुलेशन पढ़ने के बाद पोस्ट ट्रांसलेशनल रेगुलेशन पढ़ेंगे ना, पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन।
ट्रांसलेशन के बाद जो ये प्रोटीन बनी, इसमें क्या-क्या मॉडिफिकेशन हो रहा है ताकि ये अपना फंक्शन जाके परफॉर्म कर सके, उसको मॉडिफिकेशन हम लोग आगे नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो आइए बच्चों देखते हैं हम लोग। देखिए, regulation of translation in eukaryote occurs at in different step at different way. तो जो ट्रांसलेशन का रेगुलेशन है यूकैरियोट में डिफरेंट स्टेप पे और डिफरेंट तरीके से होता है। ये बात याद रखिए कि हर स्टेप पे, जैसे ये सीढ़ी है, प्रोटीन बनने जा रही है, तो हर सीढ़ी पे इसको टेस्ट देना होगा ना, हर सीढ़ी पे इसको हर स्टेप पे टेस्ट देना होगा। जैसे आपको कुछ, अ, काम करने के लिए हर बार टेस्ट देना हो, वैसे इसको हर जगह टेस्ट देना है, ठीक है, हर स्टेप पे इसको टेस्ट देना है। तो पहला जो इसका रेगुलेशन है, पहले स्टेप पे जहाँ रेगुलेशन होगा, पहला पहला रेगुलेशन कहाँ होता है, M R N A with unmodified cap. देखिए, जब मैंने आपको बताया था जो ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन से जो एम आर एन ए बन रहा है उसमें इंट्रान एक्सॉन, इंट्रान एक्सॉन है, और ये कौन सा कैसा आर एन ए है, प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट इसको बोल रहे थे, जो हेट्रोजीनस एच एन आर एन ए है, एच एन आर एन ए है। तो इसमें इंट्रान रीजन भी है और अभी इस पे कैपिंग और टेलिंग नहीं है, तो आरएनए अब प्रोसेसिंग में जाएगा और कैप और टेल बनेगा। कैप में क्या था, फाइव प्राइम एंड पे इसकी गुआनोसिन जोड़ा जा रहा था और टेलिंग में एडेनोसिन रेजिड्यू जोड़ा जा रहा था। तो अगर एम आर एन ए कोई न्यूक्लियस में आ गया है, उसके पास कैप है, अगर कैप है तो साइटोप्लाज्म में देखा गया राइबोसोम, हाँ भैया इसके पास कैप है, तो आके ज्वाइन हो जाएगा और टी आर एन ए भैया स्टार्ट कोडान को लाके अपना प्रोटीन सिंथेसिस स्टार्ट कर देगा ना। अगर देखा राइबोसोम भैया इनके पास कैप नहीं है तो उसके पास नहीं जुड़ेगा और ट्रांसलेशन नहीं होगा। तो कैप ट्रांसले रेगुलेशन में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल कर रहा है। अगर सेल को उस प्रोटीन का प्रोडक्ट चाहिए तो वो कैपिंग करके एम आर एन ए को भेजती है, अगर प्रोडक्ट नहीं चाहिए वो कैपिंग नहीं करती है, ठीक है। यहाँ पे लैंग्वेज के माध्यम से देख लीजिए। If M R N A at five prime end capping occur so translation occurs और पॉलीपेप्टाइड चेन का फॉर्मेशन होगा। अगर M R N A without guanosine residue at its five prime end so no translation no protein synthesis, that is gene expression is off. अगर कैपिंग नहीं है तो उसका ट्रांसलेशन नहीं होगा और कोई प्रोटीन नहीं बनेगा। M R N A without cap no translation, ठीक, समझ में आ गया। अगर कैपिंग वाला एम आर एन ए नहीं है तो ट्रांसलेशन नहीं होगा, अगर यहाँ पे कैप जुड़ा है तो ट्रांसलेशन होगा। ये हो गया आपका फर्स्ट स्टेप पे ट्रांसलेशन का रेगुलेशन। अब अगला देखिए स्प्लिसिंग। देखिए जो एम आर एन ए है उसमें हमने बताया इंट्रान और एक्सॉन, इंट्रान और एक्सॉन रीजन है। अगर ये एम आर एन ए बिना स्प्लिस हुए, बिना स्प्लिसिंग हुए साइटोप्लाज्म में चला गया न्यूक्लियस से, तो उसका प्रोटीन नहीं बनेगा।
अगर इसको प्रोटीन बनवाना है तो इसको आरएनए प्रोसेसिंग प्रोसेस में जाके स्प्लिसिंग करवा के ही जाना है। जो इसका इनएक्टिव रीजन है, इन इंट्रॉन को हटाना ही हटाना है। अगर इंट्र, एक भी इंट्रॉन इस एमआरएनए बचा रह गया तो प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगी, ठीक है। वही इसमें बताया गया है। Splicing of mRNA if not occurs accurately, अगर शुद्ध रूप से इनका स्प्लिसिंग नहीं हुआ, एक भी इंट्रॉन बचा रह गया, so translation not start, translation का जो इनिशिएशन है वो स्टार्ट नहीं होगा। So for starting of translation it should be necessary for mRNA processing splicing occur. mRNA processing में स्प्लिसिंग, कैपिंग, टेलिंग जो प्रोसेस है वो जरूर से जरूर हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, तभी ट्रांसलेशन स्टार्ट होगा, नहीं तो ट्रांसलेशन स्टार्ट ही नहीं होगा। आप कुछ भी कर लीजिए, वो साइटोप्लाज्म कहेगा भैया ये हमारे नहीं बना है, यहाँ पे स्प्लिसिंग नहीं हुआ है, तो आप कितना भी इंफॉर्मेशन न्यूक्लियस हमको दे दीजिए, कितना भी सेल पे सिग्नल के सिग्नल आ जाए, हम काम नहीं करेंगे, हम प्रोटीन नहीं बनाएँगे। अगर आपको प्रोटीन बनाना है, आपको हमारी कंडीशन मानना होगा, आपको जो ये हमारा ने आप न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म भेज रहे हैं, भेज रहे हैं उसका आप स्प्लिसिंग करवा के ही भेजिए। स्प्लिसिंग आप नहीं करवा के भेजेंगे, अगर एक भी इंट्रॉन रहेगा इसमें, इनएक्टिव रीजन रहेगा, तो भैया हम प्रोटीन सिंथेसिस नहीं करेंगे, नहीं बनाएँगे प्रोटीन। ओके, तो स्प्लिसिंग क्या है, if any intron residue in mRNA so no translation in that of that mRNA. mRNA में एक भी इंट्रॉन इनएक्टिव रीजन एक भी है, थोड़ा भी पार्ट उसका है, तो उसका प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगा, उसका ट्रांसलेशन नहीं होगा। Amino acid, T R N A amino acid को ला के वहाँ पे रीड करके पॉलीपेप्टाइड चेन को नहीं बनाएगा, ठीक है। So splicing is necessary for translation initiation. अगर आपको इनिशिएशन करवाना है ट्रांसलेशन का, जो एमआरएनए आप भेज रहे हैं उसमें स्प्लिसिंग जरूर होना चाहिए, सेल का ये डिमांड है, साइटोप्लाज्म का ये डिमांड है, ठीक है। अब देखिए इंट्रॉन आइडेंटिफाई एंड टिकटिंग। आप इंट्रॉन कैसे आइडेंटिफाई करता है और टिकटिंग करता है? टिकटिंग मतलब जैसे टिकट, टिकटिंग क्या है, परमिट, परमिशन है ना। जैसे आप ट्रेन में सफर कर रहे हैं, बस में सफर कर रहे हैं, आपको टिकट प्रोवाइड किया जा रहा है, तो आप भैया इस, इसमें सफर करने के लिए आपको आदेश मिल चुका है, आप इस ट्रेन या बस में सफर कर सकते हैं, जा सकते हैं जहाँ तक आपको पास मिला है। ये एक प्रकार का पास है, जिसके पास टिकट है उसको मान लीजिए पास मिला है, आप जा सकते हैं, आप अपना काम कर सकते हैं, ठीक है। तो टिकटिंग कैसे करता है इंट्रॉन? इंट्रॉन जो इनएक्टिव रीजन है, इंट्रा इन स्प्लिसिंग में साइटोप्लाज्म सॉरी न्यूक्लियस में ही स्प्लिसिंग हुआ है ना, जो स्प्लाइसिंग हुआ है ये हमारा का वो न्यूक्लियस में ही हुआ है, तो इंट्रॉन न्यूक्लियस में ही है ना। The intron which are present in nucleus after splicing decide which mRNA should have to pass from nucleus. देखिए जो ये न्यूक्लियस है इसी में एमआरएनए है और इसी में इसका स्प्लिसिंग हुआ है। जो ये छोटा-छोटा इंट्रॉन वाला पार्ट है यही डिसाइड करेगा कि किस एमआरएनए को इस न्यूक्लियर पोर से बाहर साइटोप्लाज्म में जाके प्रोटीन सिंथेसिस करवाएगा। ठीक है, तो ये यम जो ये, ये जो ये इंट्रॉन है ये इस एमआरएनए जो एमआरएनए इसको टिकट प्रोवाइड करता है। आप टिकट ले लीजिए और न्यूक्लियर पोर से बाहर जाके साइटोप्लाज्म में, में ट्रांसलेशन करवाइए। टिकट क्यों इनको दिया? ताकि न्यूक्लियर पोर से ये बाहर जा सके, न्यूक्लियर पोर इनको जाने दे। न्यूक्लियर पोर जैसे डोर कीपर की तरह यहाँ पे खड़ा है, टिकट दिखाओ, टिकट ये दिखाया तो इस एमआरएनए को साइटोप्लाज्म में जाने देगा और साइटोप्लाज्म में जब जाएगा तब यहाँ पे राइबोसोम और जो टीआरएनए है वो आके प्रोटीन सिंथेसिस करवाएँगे। तो जो इंट्रॉन है, intron which are present in nucleus after splicing decide which mRNA should have to pass from nucleus to cytoplasm for protein synthesis. तो इंट्रॉन भी डिसाइड कर रहा है किस एमआरएनए को प्रोटीन सिंथेसिस में भाग लेना है, प्रोटीन सिंथेसिस में जाना है। So intron identify and ticketing the, uh, the molecule that are to be passed out of nucleus for particular type of protein synthesis. जिस प्रोटीन की जरूरत होगी इंट्रॉन उसी प्रोटीन को, सॉरी, जिस प्रोटीन की जरूरत होगी इंट्रॉन उसी एमआरएनए को बाहर जाके प्रोटीन सिंथेसिस करने, करने के लिए टिकट प्रोवाइड कर रहा। इसको देगा टिकट, भैया लीजिए आप जाइए साइटोप्लाज्म में आप प्रोटीन सिंथेसिस करवाइए। अगर इस एमआरएनए का इनको प्रोडक्ट नहीं चाहिए तो ये इसको टिकट नहीं देगा, तब ये न्यूक्लियस से बाहर नहीं जा पाएँगे, इनका ट्रांसलेशन नहीं होगा। क्योंकि ट्रांसलेशन के लिए जो फैक्टर है, जो चीज़ रिस्पॉन्सिबल है वो साइटोसाल, साइटोप्लाज्म में ही प्रेजेंट है। इतनी बातें आपको समझ में आ गई। इंट्रॉन कैसे रोल अपना कर रहा है, हमने क्या क्या देखा है? हमने देखा है पहले कैपिंग का क्या रोल है ट्रांसलेशन में, फिर हमने देखा है स्प्लिसिंग का क्या रोल है ट्रांसलेशन में, उसके बाद देखा हमने इंट्रॉन का क्या रोल है ट्रांसलेशन के रेगुलेशन में। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे मैसेंजर आरएनए डिग्रेडेशन। जो एमआरएनए है, mRNA degradation, mRNA degradation take rate the significant cessation of specific translation. जैसे एमआरएनए का डिग्रेडेशन हो गया ना, ये एमआरएनए बन गया साइटोप्लाज्म में और इसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया, तो क्या ट्रांसलेशन होगा? नहीं होगा, क्योंकि इंफॉर्मेशन खराब हो गई, इंफॉर्मेशन मिली, मिलेगी नहीं साइटोप्लाज्म में, तो क्या होगा, वहां पे ट्रांसलेशन नहीं होगा। आपका नेक्स्ट है, पांचवा है रिक्रूटमेंट फैक्टर। रिक्रूटमेंट फैक्टर क्या है? जो फैक्टर ट्रांसलेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, अगर वो फैक्टर जो इनिशिएशन के लिए फैक्टर इंपॉर्टेंट है, अगर वो इनिशिएशन करने के लिए वो फैक्टर मिल रहे हैं ना, साइटोप्लाज्म में है अच्छे से, तो भैया इनिशिएशन होगा, अगर नहीं है तो इनिशिएशन नहीं होगा। यही है रिक्रूटमेंट फैक्टर। जो फैक्टर रिक्वायर्ड है, नेसेसरी है, उन फैक्टर को सेल को चाहिए ही चाहिए ट्रांसलेशन करवाने के लिए। अगर ट्रांसलेशन नहीं करवाना है सेल को तो वो फैक्टर वहाँ पे वो नहीं प्रोवाइड करता है इनको। अगर फैक्टर नहीं प्रोवाइड करेगा ट्रांसलेशन नहीं होगा। तो ट्रांसलेशन करवाने के लिए जो भी फैक्टर इंपॉर्टेंट है, जैसे इनिशिएशन फैक्टर या फिर जो एमआरएनए ये एमआरएनए इस राइबोसोम से बाइंड, जो राइबोसोम एमआरएनए से बाइंड कर रहा है, इनको बाइंड करने के लिए आपने देखा था मैग्नीशियम आयन, एटीपी वगैरह जो भी इंपॉर्टेंट था, अगर ये साइटोप्लाज्म में नहीं प्रेजेंट है तो एमआरएनए इस एमआरएनए से ये राइबोसोम बाइंड नहीं कर पाएगा और प्रोटीन सिंथेसिस का इनिशिएशन नहीं होगा। इनिशिएशन कब होता है? जब एमआरएनए राइबोसोम से बाइंड करता है तभी नहीं इनिशिएशन होता है। अगर ये एमआरएनए राइबोसोम से नहीं बाइंड कर रहा है तो कहाँ से इनिशिएशन होगा? तो जिस फैक्टर की रिक्वायरमेंट है, जिस फैक्टर की रिक्वायरमेंट है, उस फैक्टर को होना बहुत ज़रूरी है। The factor which are responsible for translation process are important for translation. जो ट्रांसलेशन प्रोसेस के लिए फैक्टर इंपॉर्टेंट है तो उनके लिए ट्रांसलेशन के लिए वो फैक्टर चाहिए। During initiation initiation ribosomal mRNA complex, यही है राइबोसोमल एमआरएनए कॉम्प्लेक्स, एमआरएनए से राइबोसोम का बनना, आपको हमने ये ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन वाले प्रोसेस में बताया है। Formed. So in this process lots of factor involved, so there are so many factor which are necessary for translation. Example जैसे initiation factor, elongation factor, termination factor. तो ये सारे फैक्टर हैं जो रेगुलेट करते हैं। अगर ये सब फैक्टर नहीं होंगे तो प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगी, मतलब जीन का ऑफ है, जीन का प्रोडक्ट नहीं बन रहा है। अगला है आपका फेरस आयन। तो फेरस आयन भी जीन रेगुलेशन में इंपॉर्टेंट रोल करता है, प्रोटीन सिंथेसिस में इंपॉर्टेंट रोल करता है। देखिए अगर फेरस आयन साइटोप्लाज्म में है F E two plus, F E two plus को बोलते हैं फेरस आयन। अगर एफ ई थ्री प्लस है इसको बोलते हैं फेरिक आयन। क्या बोलते हैं बच्चा? फेरिक आयन। तो फेरिक और फेरस में कंफ्यूजन मत रखिएगा आप लोग। जो एफ ई टू प्लस है वो फेरस आयन है। अगर फेरस आयन में साइटोप्लाज्म में कुछ स्टोरेज प्रोटीन होती हैं तो ये स्टोरेज प्रोटीन फेरस आयन को फेरिटिन में कन्वर्ट कर देती हैं। क्या करती हैं? जो कुछ स्टोरेज प्रोटीन होती हैं वो फेरस आयन को फेरिटिन में कन्वर्ट कर देती हैं। अगर अगर इस फेरस आयन का ज़्यादा कंसंट्रेशन होगा तो मतलब ढेर सारे फेरिटिन होंगे, फेरिटिन ज़्यादा होगा तो एम आर एन ए का ट्रांसलेशन रेट हाई होगा ना, एम आर एन ए का ट्रांसलेशन होगा, इट मीन्स प्रोटीन सिंथेसिस होगी। अगर साइटोप्लाज्म में फेरिटिन आयन ज़्यादा है, फेरिटिन आयन ज़्यादा है ना, ये मैंने जो क्रॉस का ये तीर का ऊपर का चिन्ह लगाया है इसका मतलब ज़्यादा, अगर मैं ऐसा चिन्ह लगाऊंगी कम, ठीक है, ये ज़्यादा का है। अगर ferritin ion ferrous ion cytoplasm में ज़्यादा है तो मतलब एम आर एन ए का ट्रांसलेशन रेट हाई होगा। अगर फेरस आयन कम है तो ट्रांसलेशन का रिप्रेसर होगा और block attachment of M R N A to ribosome, अब राइबोसोम से एम आर एन ए नहीं बन पाएगा और ट्रांसलेशन नहीं होगा, ठीक है। तो फेरस आयन भी इंपॉर्टेंट रोल कर प्ले कर रहा है प्रोटीन सिंथेसिस में, प्रोटीन सिंथेसिस के रेगुलेशन में, ठीक है। तो हमने अब तक देख लिया है क्या क्या देखा है हम लोगों ने, कैसे कैसे कैपिंग रेगुलेशन में रोल अपना प्ले कर रहा है, स्प्लिसिंग कैसे रोल प्ले कर रहा है। और हमने देन आफ्टर हमने क्या देखा, हमने देखा कैसे इंट्रॉन आइडेंटिफाई और टिकट प्रोवाइड कर रहा है ट्रांसलेशन के लिए। देन आफ्टर हमने देखा जो मैसेंजर आरएनए का डिग्रेडेशन अगर हो रहा है, हो जा रहा है, प्रोटीन सिंथेसिस नहीं हो रहा है। फिर रिक्वायरमेंट जो फैक्टर हैं, जो रिक्वायर्ड है ट्रांसलेशन के लिए, अगर ये फैक्टर किसी तरीके से सेल में उपस्थित नहीं है, अनुपस्थित है, तो सिंथेसिस रुक जाएगी। ठीक बच्चा। फिर हमने देखा फेरस आयन का क्या रोल है, कैसे प्रोटीन सिंथेसिस को रेगुलेट करवा रही, ट्रांसलेशन को कैसे रेगुलेट करवा रही। अगला है आपका upstream secondary structure. Upstream secondary structure क्या है, जैसे ये एमआरएनए है, यहाँ पे इसका है स्टार्ट कोडान ए यू जी ना, स्टार्ट कोडान ए यू जी। अगर इस एमआरएनए के पहले, स्टार्ट कोडान के पहले यहाँ पे कोई एमआरएनए में सेकेंडरी स्ट्रक्चर है, अगर ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर है तो ये राइबोसोम को स्टार्ट कोडान पे राइबोसोम को बाइंड नहीं होने देता है और प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होता है। तो जो अप स्ट्रीम, अप स्ट्रीम मतलब पहले, upstream secondary structure, if before initiation codon AUG there is secondary structure in mRNA, so initiation of translation is not occur. So तब क्या होगा, upstream mRNA secondary structure complex क्या करेगा, इनहिबिट ट्रांसलेशन प्रोसेस को ये इनहिबिट कर देगा। यहाँ पे हमने एमआरएनए आपको एक दिखाया है, एमआरएनए में एयूजी है और यहाँ पे सेकेंडरी कॉम्प्लेक्स है, और ये एयूजी के पहले सेकेंडरी कॉम्प्लेक्स है, ये राइबोसोम को यहाँ से बाइंड करने नहीं देगा और ट्रांसलेशन इनिशिएशन नहीं हो पाएगा। तो ये भी यहाँ पे रेगुलेट हो रहा है। तो अगर ट्रांसलेशन हमको करवाना है, अगर साइटो सेल को ट्रांसलेशन करवाना है इस एमआरएनए का, तो इसको यहाँ पे इसको इस सेकेंडरी स्ट्रक्चर को हटा देना होगा। ठीक, अगला है यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर। जो यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर है, हमने आपको यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर के बारे में बताया है, तो उनमें जो यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर है इनका मेजर रोल है रेगुलेशन ऑफ ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन के रेगुलेशन में अपना मेजर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जो U E I F four है, जो ई आई एफ फोर है, यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर फोर है ना, ये क्या कर रहा है, ये जो फाइव प्राइम एंड पर है, एंड पे seven methyl guanylate cap of mRNA पे इंटरेक्शन कर रहा है। जो ये एमआरएनए का कैप है, तो जो इनिशिएशन फैक्टर I F four है, यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर फोर है, ये क्या कर रहा है, इस कैप के साथ इंटरेक्शन कर रहा है ना, एमआरएनए का जो कैप है उसके साथ ये इंटरेक्शन कर रहा है। अगर ये इंटरेक्शन कर रहा है तो ट्रांसलेशन हो रहा है। ये इंटरेक्शन कर करके क्या करता है, जो कैप के साथ इंटरेक्शन करके ये ट्रांसलेशन को एक्टिवेट करता है, ट्रांसलेशन होता है। अगर अब अभी अगर ये यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर 4 एब्सेंट है सेल में, तो ये 5 प्राइम कैप के साथ इंटरेक्शन नहीं करेगा और ट्रांसलेशन का एक्टिवेशन नहीं होगा। तो इस फैक्टर के अनुपस्थिति में ट्रांसलेशन नहीं होगा। तो देख लीजिए ये फैक्टर जो इनिशिएशन फैक्टर है ये रेगुलेशन कर रहा है कि नहीं प्रोटीन सिंथेसिस का, कर रहा है ना? आप बोलेंगे हाँ कर रहा है। ठीक, नेक्स्ट है आपका जो यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर 2 है, ये जो मैंने यहाँ पे ई लिखा है ये गलत है, ठीक है, ये गलत है। जो यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर 2 है ये क्या कर रहा है, eukaryotic initiation factor 2 promote interaction between methylated tRNA with P site of ribosome, so initiation process continue. If this process not occurs, initiation process not start. आपने देखा था जो ये राइ एमआरएनए है, राइबोसोम है, उसका A site, P site, E site था। इसी ई साइट पे जो पहला चार्ज है टीआरएनए है, मेथियोनिन, मेथियोनिन वाला टीआरएनए है, वही आके ई साइट पे जुड़ रहा है। तो ये इनिशिएशन फैक्टर जो 2 है इसको जुड़ने में मदद कर रहा है। अगर इनिशिएशन फैक्टर 2 नहीं है ये इसको जुड़ने नहीं देगा और इनिशिएशन प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगा। ठीक है, तो इनिशिएशन फैक्टर जो 2 है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल कर रहा है प्रोटीन सिंथेसिस होने में। ठीक है, ट्रांसलेशन के होने में ये अपना अहम भूमिका निभा रहा है। ठीक, नेक्स्ट है फास्फोराइलेशन ऑफ इनिशिएशन फैक्टर 2। अगर इनिशिएशन फैक्टर 2 का फास्फोराइलेशन हो गया तो ये क्या करेगा, इनिशिएशन को टर्मिनेट कर देगा। अगर इनिशिएशन फैक्टर का फास्फोराइलेशन हो गया या फिर इनिशिएशन फैक्टर एब्सेंट है ना, तो क्या होगा, इनिशिएशन स्टार्ट नहीं होगा। जो इनिशिएशन फैक्टर 2 है इसका फास्फोराइलेशन हो गया, फास्फोराइलेशन का मतलब यहाँ पे फास्फेट ग्रुप ऐड हो गया, फास्फेट ऐड हो गया, इसको एनर्जी दे गया, एक्साइटेड स्टेट में आ गया। एक्साइटेड स्टेट में आने के बाद कहेगा भैया हम काम नहीं करेंगे, तो ये क्या करेगा, टर्मिनेट इनिशिएशन। अगर इसका फास्फोराइलेशन कर दिया जाएगा तो इनिशिएशन टर्मिनेट हो जाएगा, मतलब इनिशिएशन नहीं होगा और प्रोडक्ट नहीं बनेगा। ठीक, अब देखिए अगला है आपका इलांगे eukaryotic elongation factor E S E F ना, यूकैरियोटिक इलांगेशन फैक्टर। जो यूकैरियोटिक इलांगेशन फैक्टर 2 है ये क्या है, एटीपी डिपेंडेंट है। क्या है, जीटीपी डिपेंडेंट ट्रांसलोकेज है, ये ट्रांसलोकेशन करता है। और ट्रांसलोकेशन का मतलब यहाँ पे दिखाया गया है, जो ये एमआरएनए है इस पे स्मॉल सब यूनिट पे राइबोसोम ना, यहाँ पे आप देखिए जैसे एमआरएनए है, यहाँ पे A site, P site, E E site गलत है, A site, P site, E site है। तो यहाँ पे जो पहला टीआरएनए आएगा ये एक अमीनो एसिड को लेकर आएगा। अगर ये जो इलांगेशन फैक्टर 2 नहीं आ रहा है, नहीं रहेगा तो इसको ये यहाँ पे ट्रांसफर नहीं करेगा और यहाँ वाला टी आर एन ए यहाँ पे ट्रांसफर नहीं होगा तो अगले टी आर एन ए को बाइंड होने के लिए यहाँ पे साइट ही नहीं मिलेगा ए साइट पे, क्योंकि ए साइट पे आके बाइंड हो रहा है तो उसको साइट नहीं मिलेगा, तो कहाँ से आगे इलांगेशन होगा। तो इलांगेशन फैक्टर टू क्या करता है, ट्रांसलोकेशन करता है ना। ये क्या करता है, it translocate newly form polypeptide from A site to P site. A site से पी साइट पर ट्रांसलोकेशन कर रहा है। अगर ये फैक्टर एब्सेंट है तो ट्रांसलोकेशन प्रोसेस डिस्टर्ब होगा और ट्रांसलेशन प्रोसेस नहीं हो पाएगा अच्छे से, ठीक है। तो इलांगेशन प्रोसेस को डिस्टर्ब कर देगा अगर ये फैक्टर एब्सेंट है सेल में। तो, तो देख रहे हैं आप लोग जगह जगह पे कैसे ट्रांसलेशन रेगुलेट हो रहा है। If translocation process is not properly occur so further process of translocation is not occur properly. अगर ट्रांसलो-, ट्रांसलोकेशन प्रोसेस नहीं हो रहा है सही से तो ट्रांसलेशन का प्रोसेस अच्छे से नहीं होगा। Phosphorylation of threonine 56 in cytoplasm. Cytoplasm में थ्रियोनिन जो 56 है उसका अगर फास्फोराइलेशन हो जाए तब क्या होता है। Phosphorylation of threonine 56 inhibit binding of elongation factor eukaryotic elongation factor 2 with ribosome so translation stop. अगर जो ये थ्रियोनिन 56 है ये साइटोप्लाज्म में है, अगर इसका फास्फोराइलेशन होगा, यहाँ पे फास्फेट जुड़ गया, तो यह क्या करता है, ये इलांगेशन फैक्टर जो 2 है इससे बाइंड करके बाइंड हो जाता है। अब बाइंड होने के बाद क्या करता है, बाइंड होने के बाद भैया ये शांत नहीं बैठते हैं, काम करते हैं। कौन सा काम, खराब काम। ये क्या करते हैं, जो राइबोसोम है उसको यह एमआरएनए से बाइंड होने नहीं देते हैं। यह एमआरएनए से बाइंड नहीं होने देंगे तो भैया कैसे होगा इसका ट्रांसलेशन, तो ये ट्रांसलेशन स्टॉप हो जाएगा। This occur due to stress या एनॉक्सिया। ये कब होता है, जो थ्रियोनिन 56 है ये कब एक्टिव होता है, जब आप बहुत समय से लंबे स्ट्रेस में है या फिर आपकी बॉडी में लैक ऑफ ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन की कमी है। अगला है टर्मिनेशन लीकी। टर्मिनेशन लीकी का मतलब है कि, अ, अ, सेल, अ, जो प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है उसका टर्मिनेशन सही से नहीं हो रहा है, है ना? टर्मिनेशन डिस्टर्ब है, इसी को बोल रहा है termination leaking. Non coding tRNA compete releasing factor, so releasing factor not work properly for termination of protein synthesis. देखिए जो, अ, जब लास्ट में प्रोटीन सिंथेसिस बन चु-, बन, प्रोटीन सिंथेसिस हो चुकी होती है, मान लीजिए यहाँ के ए साइड पे एक प्रोटीन बन के तैयार है ना, ये पी साइड पे आ चुकी है प्रोटीन, देखिए ये पी साइड पे प्रोटीन आ चुकी है, ई पी ए ना, यहाँ पे है प्रोटीन, बन चुकी है प्रोटीन, ठीक। उसके बाद है, अब इसको टर्मिनेट करवाना है, लेकिन जो नॉन कोडिंग टी आर एन ए है जो किसी भी एमिनो एसिड कोड नहीं करता है, उससे क्या करता है, रिलीजिंग फैक्टर आके इनसे इंटरेक्शन करने लगता है। ये नॉन कोडिंग टी आर एन ए क्या करता है, रिलीजिंग फैक्टर से आके इंटरेक्शन करने लगता है, तो रिलीजिंग फैक्टर इसे ए साइड पे बाइंड नहीं हो पाता है। अगर इससे ये बाइंड नहीं होगा तो टर्मिनेशन नहीं होगा और प्रोटीन सिंथेसिस स्टॉप नहीं होगा। तो रिलीजिंग फैक्टर को ये जो, अ, ये नॉन कोडिंग टी आर एन ए है, ये इसके साथ कम्पीट करके इसको बाइंड नहीं होने देता है, तो प्रोटीन सिंथेसिस टर्मिनेशन नहीं हो पाता है। तो ये भी डिस्टर्ब कर रहा है ना, ये भी डिस्टर्ब कर रहा है प्रोटीन सिंथेसिस को, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो है ना, ये टी आर एन ए है और ये रिलीजिंग फैक्टर है, और यहाँ पे स्टॉप कोडान है, स्टॉप कोडान है, तब यहाँ पे रिलीजिंग फैक्टर को बाइंड होना है, लेकिन जो ये क्योंकि जो स्टॉप कोडान है इसको कोई आरएनए नहीं रीड करता है, लेकिन जो आरएनए है ये टीआरएनए है, इसके पास यू का उल्टा ए है और ए का उल्टा यू है, लेकिन यहाँ तक आके बाइंड कर जाए, लेकिन बस लास्ट कोडान ही नहीं मिल रहा है ना, तो ये क्या करेगा, इससे आके इंटरेक्शन करता है और रिलीजिंग फैक्टर को बाइंड नहीं होने देता है, इसलिए टर्मिनेशन को यहाँ पे प्रॉपरली नहीं हो पाता है। तो ये फैक्टर भी ट्रांसलेशन प्रोसेस को रेगुलेट करता है, ठीक है। So this way translation process regulate. जो मैंने ऊपर सारे स्टेप बताए हैं ये सारे स्टेप ट्रांसलेशन प्रोसेस को रेगुलेट करते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिए, एग्जाम में आपको ये देखने को मिल सकता है, ठीक है। हमने क्या क्या पढ़ा, हमने पहला पढ़ा कैपिंग, जो अनमॉडिफाइड कैप है ये कैसे ट्रांसलेशन को रेगुलेट कर रहा है, या फिर स्प्लिसिंग कैसे रेगुलेट कर रहा है, या फिर इंट्रॉन आइडेंटिटी एंड टिकटिंग, उसके बाद messenger RNA degradation, requirement factor जो है, और फेरस आयन कैसे कंट्रोल कर रहा है, अप स्ट्रीम सेकेंडरी स्ट्रक्चर, और हमने नेक्स्ट देखा यूकैरियोटिक इनिशिएशन फैक्टर ना, ये सब, और इलांगेशन फैक्टर कैसे रेगुलेट कर रहा है, बाद में फास्फोराइलेशन ऑफ 356 इन साइटोप्लाज्म और टर्मिनेशन लिखी। ये सब सारे फैक्टर मिलके, सारे स्टेप मिलके प्रोटीन सिंथेसिस को रेगुलेट कर रहा है डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे। तो बच्चों ये आपका हो गया रेगुलेशन एट ट्रांसलेशन लेवल। क्या आपने पढ़ लिया, रेगुलेशन एट ट्रांसलेशन लेवल। अब आपका प्रोटीन बन चुका है। अब हम लोग देखेंगे पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन। अब मान लीजिए ये प्रोटीन बन चुकी है, अब इस प्रोटीन में जो मॉडिफिकेशन हो रहा है ट्रांसक्रिप्शन के बाद, उसी को हम लोग पढ़ते हैं पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन में P T M S. Next lecture में हम लोग यही डिस्कस करेंगे। तो थैंक यू सो मच बच्चों, आप अपना रिवीजन का कार्य जारी रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। ओके।